हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel kidney treatment without dialysis में, जहां हम आपको किडनी से जुड़ी कई ज़रूरी जानकारियां देते हैं। और ऐसे ही आज हम आपको बताने वाले हैं क्या किडनी के मरीज मूली का सेवन कर सकते हैं या नहीं। तो चलिए शुरू करते हैं। आपको बता दें कि लोग मूली का सेवन अपने स्वाद और अपनी ज़रूरत के हिसाब से करते हैं। इसका स्वाद थोड़ा तीखा होता है, लेकिन इसका सेवन आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद माना जाता है। आइए इसके कुछ खास फ़ायदों के बारे में जान लेते हैं। आपको बता दें कि मूली में calcium, iron, magnesium और vitamin C सही मात्रा में पाए जाते हैं, जो आपके शरीर में इन सभी मिनरल्स का संतुलन बनाए रखते हैं। आपको बता दें कि मूली में 95% पानी पाया जाता है, जो आपकी किडनी को अंदर से साफ रखने में मदद करता है। आपको बता दें कि अगर आप मूली का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर में गंदगी जमा नहीं होती और आपकी किडनी अपना काम ठीक से कर पाती है। इसके अलावा जिन्हें किडनी में स्टोन की समस्या होती है, उनके लिए भी मूली का सेवन काफ़ी अच्छा माना जाता है। जो लोग मूली का सेवन करते हैं उन्हें हार्ट से जुड़ी दिक्कतें नहीं आती। आपको बता दें कि मूली आपको डायबिटीज़ के खतरे से भी दूर रखती है। आपको बता दें कि मूली में सही मात्रा में एंटी डायबिटिक गुण पाए जाते हैं, जो आपके ब्लड में ग्लूकोज की मात्रा को कंट्रोल में रखते हैं, जिससे ब्लड में शुगर का स्तर सामान्य बना रहता है। अगर आप मूली को अपनी डाइट में शामिल करते हैं तो इससे आप कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों से बचे रहते हैं, क्योंकि मूली में एंटी कैंसर के गुण पाए जाते हैं, जो आपके शरीर में कैंसर सेल्स को बढ़ने नहीं देते और आप कैंसर जैसी गंभीर बीमारियों से बचे रहते हैं। मूली आपके बढ़ते हुए ब्लड प्रेशर को सामान्य बनाए रखने में मदद करती है। इसमें सही मात्रा में calcium और पोटेशियम पाया जाता है, जो आपको हाई ब्लड प्रेशर की समस्या से राहत दिलाता है। आपको बता दें कि जो लोग अपना वजन कम करना चाहते हैं उनके लिए मूली का सेवन काफ़ी फायदेमंद माना गया है। मूली में डिटॉक्सिफाई के गुण मौजूद होते हैं, जो आपके लीवर को अंदर से डिटॉक्स करने में मदद करते हैं और आपको पेट से जुड़ी परेशानियां नहीं होती। और साथ ही मूली का सेवन आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को भी ठीक रखता है, जिससे आप कॉन्स्टिपेशन, स्टमक क्रैम्प्स और स्टमक ब्लोटिंग जैसी समस्या से दूर रहते हैं। तो ये थे मूली के कुछ खास फायदे। लेकिन आपको बता दें, जो किडनी के मरीज हैं उन्हें बिना डॉक्टर की सलाह से मूली का सेवन नहीं करना चाहिए। उम्मीद है आपको हमारी दी जानकारी पसंद आई होगी। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही।